नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel government job preparation पर। दोस्तों यहाँ पर हम बात करते हैं कुछ ऐसी महत्वपूर्ण खबरों के बारे में जो स्टूडेंट लाइफ के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण रहती हैं। तो चलिए देखते हैं आज की कुछ महत्वपूर्ण खबरें जो कि हमें यहाँ पर कुछ इन्फॉर्मेशन मिल रही हैं, कुछ सूचनाएँ हमें प्राप्त हो रही हैं जो मैं आपको यहाँ पर बताना चाहूँगा। तो दोस्तों पहले हमारे पास यहाँ पर बहुत सारी क्वेरीज आ रही हैं कि जो जो इलाहाबाद आर ओ यानी कि रिव्यू ऑफिसर की जो भर्ती है ये कब तक आने की उम्मीद है, क्योंकि ये मैंने ऑलरेडी पिछले वीडियो में आपको बताया भी था कि इसकी जो भर्ती है ये आठ अप्रैल से लेकर पंद्रह अप्रैल के बीच आ सकती है, ऐसा मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया भी था। तो दोस्तों यहाँ पर आप लोगों से मैं ये बताना चाहूँगा कि इसमें जो इलाहाबाद आर ओ यानी कि जो रिव्यू ऑफिसर है, इसमें मैंने बताया था कि ये आठ से पंद्रह के बीच भर्तियाँ आ सकती हैं और इसमें 130 के आसपास आसपास आपके यहाँ पर पद आने की उम्मीद है। तो दोस्तों यहाँ पर थोड़ा सा लेट हो रहा है इन भर्तियों के आने में और मुझे अब इस समय ये सूचनाएँ यहाँ पर प्राप्त हो रही हैं कि इसकी जो भर्ती है ये आपके अप्रैल लास्ट तक आपको यहाँ पर नोटिफिकेशन मिल सकता है। और इसकी वजह ये है कि इसमें कुछ पोस्ट यहाँ पर बढ़ाई जा रही हैं, यानी कि 120 थी जिसमें से लगभग 80 या 70 के आसपास पोस्ट को यहाँ पर इंक्रीज़ किया जा रहा है। और अब जो नई भर्ती यहाँ पर नोटिफिकेशन होने वाली है इसमें आपको लगभग 200 पोस्ट यहाँ पर 200 पोस्ट पर भर्ती यहाँ पर देखने को मिलेगी। इस वजह से थोड़ा सा लेट हो रहा है। और अगर हम यहाँ पर बात करते हैं इसकी नोटिफिकेशन की, तो लगभग अगर हम बात करें तो अप्रैल लास्ट तक इसकी नोटिफिकेशन आने की उम्मीद दिख रही है। ऐसी कुछ हमें सूचनाएँ यहाँ पर प्राप्त हो रही हैं। ठीक है दोस्तों, तो ये थी आपकी पहली न्यूज़। दूसरी यहाँ पर जो हमने बताया कि एसएससी स्टेनोग्राफर group c और डी रिजल्ट 15 अप्रैल को। तो दोस्तों ये जो एसएससी स्टेनोग्राफर group c और डी जो रिजल्ट है ये आपको 15 अप्रैल को जारी कर दिया जाएगा, यानी कि 15 अप्रैल को घोषित कर दिया जाएगा। ये एक कंफर्म न्यूज़ है जो कि मैंने न्यूज़ आर्टिकल से आपको ली है, जो न्यूज़ आर्टिकल मैं अभी आपको दिखा नहीं पा रहा हूँ, मैंने न्यूज़ आर्टिकल्स में देखा है और वहाँ पर ऐसा साफ साफ लिखा हुआ है कि एसएससी स्टेनोग्राफर जो group c है और ग्रुप डी का जो रिजल्ट है ये 15 अप्रैल को घोषित कर दिया जाएगा। तो ये है आपकी यहाँ पर दूसरी न्यूज़। दोस्तों और भी सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट खबर जो आज हमें यहाँ पर सूचना कुछ मिल रही है, जो मैंने सोर्स के द्वारा यहाँ पर कुछ इन्फॉर्मेशन मिली, तो वो है यहाँ पर इलाहाबाद हाईकोर्ट पैंतीस सौ ग्रुप group c यहाँ पर लिख लीजिए, पैंतीस सौ group c, ठीक है, group c की नई भर्ती यहाँ से संबंधित यहाँ पर खबर प्राप्त हो रही है। और दोस्तों यहाँ पर मैं बता दूँ कि ये जो, जैसा कि आप लोगों को पता है कि हाई कोर्ट group c अठारह की ऑलरेडी यहाँ पर भर्ती प्रक्रिया भी चल रही है, लेकिन यहाँ पर मैं बात करूँगा नई भर्ती के बारे में जिसमें 3500 पोस्ट के आने की यहाँ पर उम्मीद दिख रही है, ऐसी मुझे सूचनाएं मिल रही हैं। और अगर हम बात करें कि ये भर्ती कब होगी, तो ये भर्ती दोस्तों अभी नहीं होने वाली है, ये भर्ती आपकी मई लास्ट में या जून में आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी। यानी इसकी जो नोटिफिकेशन है ये आपको मई लास्ट या जून में आपको देखने को मिलेगी। तो आप लोग यहाँ पर तैयार रहिएगा, सारी एलिजिबिलिटी सेम ही रहने वाली है, वही जो टाइपिंग रहती है इंग्लिश हिंदी की और बाकी जो एलिजिबिलिटीज़ और जो भी एग्जाम पैटर्न है सब कुछ सेम रहने वाला है।
और ये काफ़ी ह्यूज अमाउंट ऑफ वैकेंसीज होगी, 3500 वैकेंसीज होंगी group c की, जो कि आपकी नई भर्ती के रूप में यहाँ पर 2019 में जून या मई के लास्ट में देखने को मिलने की उम्मीद दिख रही है, ऐसी मुझे सूचनाएं यहाँ पर प्राप्त हो रही हैं। तो दोस्तों ये थी आज की कुछ महत्वपूर्ण सूचनाएं। इसी तरह की इन्फॉर्मेशन पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो मिलते हैं नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए thanks for watching.